एक married lady अपने एक old friend के पास आने के बाद अपने marriage को सुतारने की कोशिश करती है पर उससे क्या पता था कि उसका old friend ये बहुत ही obsessive और psycho है वो बहुत ज़्यादा dangerous था Hello friends, आज मैं आपको fatal affair ये 2020 की एक Hollywood thriller movie explain करने वाल हूँ अगर आपको अच्छा लगता है तो please इसे like और comment जरूर कर दीजेगा अब बिना किसी दरीके explanation स्टार्ट करते है movie स्टार्ट होती है और हमें एक couple को देख सकते है अजनक से उन पर किसे ने war करकर उन्हें मार दिया इसके बाद हमें हमारी main character दिखाए जाती है इसका नाम है Ellie Ellie के husband का accident हुआ था इसके बाद वो city से एक बहुत ही अच्छे से town में move हुए है पहले इनकी marriage में problem थी पर आज कल इस पर वो work कर रहे है वैसे भी उनकी बेटी college के first year में है तो इस वज़े से new town में move करने की perfect opportunity थी Ellie को इस town में ज़र अलग लगता है अपनी बेटी को भी वो miss कर रही थी उसके husband ने का कि वो पास ही है चलती से हाँ पर बहुत जाएगी जादा वरी मत करो इस new town में move होने से पहले Ellie को अपना job थोड़े दिन करना पड़ेगा तो इसी meeting पर वो गई हुई थी वहाँ पर वो डेविड को देखती है डेविड अक्चल में उसका college का friend था इतने सालों बाद एक दूसरे को देखकर ये दोनों बहुत ही surprise थे ये 20 एस बाद मिले है डेविड कहता है ऐसा लगता है सिर्फ 20 minutes हुए है उसे एली तब जैसे दिखती थी वैसे आज भी दिखती है उतने ही beautiful ये बाद उसने उसे बता भी दी वो उससे कहता हम दोनों को मिलना चाहिए ज़रा catch up करना चाहिए एली उसे हा कहती है बाद में और एक meeting के लिए ये दोनों फिर से मिले आज डेविड एली से फिर से बोचता है कि क्या हम कही चल सकते है उसे उसे बात करनी थी पर एली के plans थे अपने friend के साथ तो night out के लिए जाने वाली थी एली को आड़ाया कि डेविड भी उनके साथ चल सकता है उसके friend को कोई भी problem नहीं होगी डेविड भी थोड़ा सा unsure था पर इसके लिए मान गया इसके बाद रात में वो बार में मिले पर एली की friend वहाँ पर पहुची नहीं थी तो एली और डेविड ये दोनों अकेली थे आज ये बहुत सारे wine बिते है एक दुसरे को उन्होंने family के बारे में पूचा यहां में पता चलता है कि डेविड का divorce हो चुका है डेविड ने एली से बूचा कि तुम्हारी family भी perfect है एली कहती है 20 साल आप किसी के साथ रहते हो पर एक दिन लगता है कि वह आपके लिए stranger है यही बाद एली को अपने husband के बारे में आजकल लग रही थी इसके बाद डेविड ने एली से का कि चलो हम dance करते है यह बार के बास आए डेविड ने confess किया कि तुम्हारे firm में job लेने से पहले मुझे बता था कि वहाँ पर तुम काम करते हो मैंने सोचा इतने सालों बाद तुमसे मिलना अच्छा होगा तो इस वज़े से मैंने job ले लिया अगर 20 साल बेले तुमने मुझसे शादी की होती तुम्हे stranger की तरह नहीं लगता इसके बाद इन दोनोंने dance किया और bathroom में जाकर एक दूसरे को kiss करने लगते यह intimate होने वाले थे तभी Ellie realize करती है कि यह सब बहुत ही गलत है उसे जटक कर वहाँ से चली गई उसे sorry कहती है डेविड ने कहा कोई तुम्हे appreciate कर पाए ऐसे आदमी को तुम deserve करती हो पर Ellie वहाँ से चली गई वो घर आकर सारी चीजों के वारे में सोचती है इस वाजे से वो therapy में था अपने divorce को लेकर भी वो बहुत ही ज़्यादा sensitive है आज Ellie से मिलने के लिए उसकी बेटी भी आगे यह सब लोग बहुत ही खुश थे एक दिन काम पर जाते होए Ellie फिर से डेविड से मिली डेविड आकर उसे कहता है कि I'm sorry जो हुआ वो होना नहीं चाहिए था क्या तुम मुस्से नाराज हो मैरे call भी तुमने नहीं उठाए Ellie गयती कैसा नहीं है डेविड फिर से उसके साथ कुछ coffee वेगरा लेना चाहता था पर Ellie ने का हमें यह सब यही stop कर देना चाहिए वो फिर से उससे कोई भी contact नहीं रखना चाहती इस बात से डेविड को बहुत ही hurt लगा और रात में Ellie को call करने की कोशिश करता है पर Ellie ने उसका number block कर दिया डिनर बनाते बनाते Ellie को एक चोट आ कही थी उसके husband ने उसका खैल रखा और रात में दोनों intimate हो जाते है पर हम देख सकते हैं कि इन दोनों उपर डेविड नज़र रख रहा था अगली दिन Ellie का husband Marcus यह उसके new office में उसके लिए full भी लेकर आया हुआ था आज Ellie और Marcus के पास Ellie की core रखर डिनर के लिए आने वाली थी उसने अपने साथ date लाई पर ही डेविड था Ellie इस बात से बहुत ही ज़्यादा सप्राइस्ट हो जाती है Marcus ने डेविड से बात की उसके profession के बारे में पूछा डेविड एक्चुल में एक hacker था जो country के किसी भी high security email को भी crack कर सकता है Marcus डेविड से बुछता है तुम Ellie की कोवरकर से कैसे मिले Ellie की कोवरकर जिसका नाम था Courtney उसने का कि हम दोने लिफ्ट में मिले थे डेविड बहुत ही confident था और मैं उससे attracted होके कोटनी को डेविड के लिए बुरा लगता है क्योंकि अभी अभी उसका divorce हुआ है मारकस ने बुचा कि तुम्हारे divorce क्यों है डेविड गहता है कभी-कभी आपको लगता है कि बहुत सारे सालों बात भी आप जिस आदमी के साथ रह रहे हो वो completely stranger है एक्शुल में Ellie का dialogue था जब कोई भी ध्यान नहीं दे रहा था तो डेविड को किचन में लेकर जाती है खहती है अभी क्या भी कुछ बहाना बना और यहां से निकल जाओ डेविड कहता है हम दोनों के बीच में कुछ हो सकता है हम मेलकर यह work कर सकते है Ellie बहुत ही गुसा थी उसे निकल जाने के लिए खहती है अगले दिन डेविड ने Ellie को एक बहुत एक्सपेंसिव रेकॉर्ड गिफ्ट किया उसमें सौरी का नोट लिखा था Ellie ने फिर उसे कॉल किया और एक जगा पर मिलने के लिए बुलाया डेविड एली से कहता है कि हमारे बीच में जो भी होगा कि हम सब कुछ सिक्रेट रख सकते है Ellie कहती है कि हमारे बीच में कुछ भी नहीं होगा डेविड होरों से ब्लैकमेल करने लग लगया कि तुमारे हस्बन को अगर पता चला तो क्या होगा उसे स्टिक्ली ना बोल कर यहां से हो चली के अगली दिन कोटनी गुसे में Ellie के पास आई कहती है तुमने डेविड को इस तरीके से धिनर से निकाल के से दिया तुमारा हस्बने अची फैमिली है फिर भी तुम डेविड के साथ अफेर क्यों करना चाहती हो एक्चुल में डेविड ने कोटनी को सारी बाते अलग बताई थी वायकर है इस वज़े से डेविड ने Ellie को जो मैसेज बेज़े थे वो Ellie ने उसे बेज़े इस तरीके से वो कोटनी को दिखाता है कोटनी बहुत जादा गुसा हो कही थी Ellie उसे समझाने की कोशिश करती है कि मैं तुम्हारे साथ ऐसा कभी भी नहीं करूंगी पर फिर भी वो मानती ने हर्ड होकर भासी चली गई Ellie ने फिर डेविड के बारे में रिसर्च किया डेविड की तेरविड ये Ellie के भी फ्रेंड थी है वो जाकर उसे बात करती है उसने Ellie को बताया कि 20 साल वेले डेविड तुम्हारा दिवाना था तुमने कभी भी उसे नोटी सी नहीं किया उसे बताती है कि डेविड को बहुत ज़्यादा गुसा आता है अपनी वाइफ के साथ डिवास के बाद वो बहुत ज़्यादा डिस्टरब हो गया था Ellie पुछती कि उसकी वाइफ कहा है तेरी बिजने कहा कि उसकी डेथ हो चुकी है वो अपने बॉइफ्रेंड के साथ थी तब उसका किसी ने मर्डर कर दिया Ellie को अब लगता है कि डेविड ने उसका मर्डर किया होगा वो बहुत ज़्यादा डर के डेविड ने Ellie को जब वो दोनों डांस करे थे इसका वीडियो बेजा वो उसे कॉल करती तो कहता है अगर तुम्हारे हस्बन ने वीडियो देख लिया तो क्या समझेगा Ellie ने गहा कि तुमने आपने एकस वाइफ को मार दिया था अगर कोडनी को यह पता चलता है तो क्या होगा डेविड कहता है हम दोनों की रिलेशनशिप को मैं इस तरीके से गिव अप नहीं कर सकता Ellie ने फिर कोडनी को इमेल किया इसमें डेविड की वाइफ के मर्डर के बारे में लिखा हुआ था कोडनी को यह इमेल मिलना पाया इस वज़े से डेविड उसके घर पर पहुँच गया उसे एक लॉंजरी गिफ्ट की और जब वो पहनने के लिए के तब उसने इमेल डिलीट कर दिया आज राते दोनों इंटिमेंट हो जाते है इस वज़े से कोडनी एली का फोन उठा नहीं पाई एली कोडनी के घर के बाहरी थी जब डेविड निकला तो उसका उप पीछा करती है पीछा करते करते हो गोल्ड कोड पहुची यहावर आज डेविड मारकस के साथ गोल्फ खेल रहा था वही देखकर बहुत ही डर गई डेविड मारकस से कहता है कि तुम्हारी वाइफ को पाने के लिए बहुत सारी लोग मर्डर भी कर सकते है मारकस ने कहा कि मैं बहुत ही फॉर्चुनेट हूँ मेरा अग्सिडंट होने के बाद एली ने मेरा बहुत खैल रखा पहले हमारे मारिज में बहुत सारे प्रॉल्लम्स थै हमने थेरिपी की और इस अग्सिडंट के बाद हम बहुत ि करीब आगे डेविड मारकस को आज कुछ भी नहीं बताता इसके बाद पीछा करते करते एली डेविड जहाँ बर रहता है वहाँ बर पहुच गए वहाँ के रिसेप्शनिस से उसने का कि आज सुबा शायद तुमने मुझे देखा होगा मैं डेविड के साथ थी है उसके घर में मेरा कुछ रहे चुका है क्या तुम मुझे घर की चावी दे सकती हो रिसेप्शनिस ने उससे चावी दे दी घर में जाने के बाद उसने सारी चीज़े चेक की उसके लैप्टाप में अलग-अलग फोल्डर्स हो देखती है जिसमें अपनी एक्स वाइफ के सारे फोटोस उसमें थे एली के भी अपने घर में अपने हजबन के साथ इंटिमेट होते हुए सारे फोटोस भी इसमें थे यह बात देखकर वह बहुत जादा डर जाती है पर तभी डेविड वहाँ पर पहुझ गया एली जल्दी से यही पर नीचे छुप गई डेविड शायद उससे ढून लेता पर उसके कोटनी को कॉल आ जाता है उसके पास चला गया एली ने इंस्टेंटली फिर कोटनी को कॉ कि तुम्हें जो डेविड लगता है वैसा हो है नहीं उसने अपनी वाइफ को मारा है मैं उसके अपार्मेंट पर गई थी वहाँ मुझे कुछ फोटोज मिले जो मैं तुम्हें सेंड करती हो प्लीज उन्हें देख लेना कोटनी देख थी पर उसके पहले डेविड वहाँ पर पहुझ गया था वो इसे चेक करती है पर डेविड ने देख लिया वो कुछ कर बाती इससे पहले डेविड उसे मारने लग जाता है डेविड वहाँ से चला गया पर एली कोटनी से मिलने के लिए उसे हर्ट पाकर पुलिस को कॉल कर देती है उसने पुलिस को डेविड क के बारे में सब कुछ बता दिया पुलिस डेविड को पकड़ने की कोशिश करते है पर उसके अपार्मेंट में नहीं था मारकस भी थोड़े दिर में यहाँ पहुच गया घर चलने पर एली उसे सब कुछ बता देती है एली ने उसे समझा कि वो सिर्फ एक मुमेंट था उसका कोई भी मिनी नहीं है पर तुमसे ही हमारी फैमिली से बहुत ही प्यार करती हो में कभी भी इसे छोड़ना नहीं चाती है मारकस भी इस सारी बात समझ लेता है उसने एली को माफ कर दिया नेक सिन में हम देखते है कि डेविड ने एक बेगर को पकड़ा अपने कपड़े उस suicide कर लिए पर अभी भी जो dead body मिली है ये डेविड है या नहीं ये confirm नहीं हुआ डिरेक्टिव ने एली के बास आकर ये सारी बात उसे बता दिये एली भी अब ज़रा relax थी कि इस सारी चीजों से अब वो छूट चुकी है एली को अपने घर पर कुछ पुलीस को भेजो वाव उसने पर डेविड उससे खहता है मुझे लगा था कि तुम्हारा हस्बंड ज़रा fight करेगा पर उसने कुछ भी fight नहीं किया अब सबसे ज़ादा important बात ये है कि हम दोनों एक साथ है हम मिलकर एक new life start कर सकते हैं एली भी उसके हाँ में हाँ मिला दिया पर उस पर उसने चाकू से वार करने की कोशिश किया डेविड ने उससे चाकू छीन लिया उससे जोर से मार दिया जिससे हो बेहोश हो गया नीचे वेस्मेंट में मारकस और उसकी बेटी को डेविड ने बान कर रखा था बाहर पुलिस की गाड़ी भी आ चुकी थी ये सब इसे देखने के लेगे तभी पुलिस ओफिसर को डेविड ने अल्डेडी मार दिया था मारकस जल्दी से अपने बेटी को कार में बिटा अगर वहाँ से आगे बेच देता है एली पुलिस को कॉंटेक करे ही थी तभी डेविड ने उस पर भी हमला कर दिया डेविड अली को घसिटे-घसिटे लेकर जा रहा था तभी मारकस ने उस पर हमला कर दिया डेविड मारकस को नीचे फेक देता है तब ही एली ने उस पर चाको से वार कर दिया एली और मारकस यहाँ से भाग रहे थे पर डेविड के पास अब गर्न है वो एली से गहता है कि मुझे कभी भी नहीं लगा था कि चीज़े इतने आउट ओफ कंडोल हो जाएगी प्लीज मेरे साथ चलो हम फिर से स्टार्ट कर सकते हैं एली ने उसे मना किया और मारकस उस पर हमला कर देता है इन दिनों में बहुत फाइट हुए यह माउंटन की एज पर थे और डेविड वहाँ से नीचे गिरने लग गया एली ने उसका हाथ पकड कर अगा था उसे मरने देना नहीं चाहती थी डेविड नोटीस करता है कि इतना सब कुछ होने के बाद भी मारकस एली को सपोर्ट कर रहा है यह देखने के बाद उसने अपना हाथ चुडा लिया नीचे गिर कर उसकी डेथ हो जाती है इसके बाद थोड़ा टाइम गुजर चुका है हम देखते हैं कि एली की फैमिली ने इस इंसिडन्ट से ज़रा रिकवर कर लिया है इस टाउन में आना इने मिस्टेक लगी थी तो फिर से सिटी में हो चले जाते है जहाँ एली को अच्छा लगता है यह सारी फैमिली बहुत खुश थे और इसी मुमेंट पर यह मुवी एंड हो जाती है डेविड दिखने में तो बहुत ही नॉर्मल लगता था पर एली को उसके बारे में पता नहीं था एली ने अपना कंट्रोल एक मुमेंट के लिए लूस किया था पर इसी वज़े से डेविड ट्रिगर हो गया उसने एली को पाने के देए सारे लिमिट ट्रॉस कर दि फैनल उसने मारकस और एली کو देखकर रेलाइस किया यह प्यार एली और मारकस की बीच में है और इसके बीच में नहीं आ सकता इस वज़े से उसने खुद हाथ छुड़ा लिया और सुसाइड कर ली इसे के साथ आज का वीडियो हम गतम करते हैं अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा मैं बहुत सारे मुवीज लेकर आता रहता हूँ तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजेए और बेल नोटिवेशन आइकों दाने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक निम्यों के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिये